नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS INDIA TAK। आपके साथ मैं हूं आसिफ सिद्दीकी। गोपालगंज के सांसद आलोक कुमार सुमन ने सबेया हवाई पट्टी से उड़ानें चालू करने को लेकर के केंद्रीय मंत्री को पत्र लिखा था, जिसके बाद पूर्व केंद्रीय मंत्री जो हैं हरदीप पुरी ने जवाब दिया है। 2 जुलाई को उन्होंने जवाब दिया था, जिसमें उन्होंने कहा कि अभी तक किसी भी विमान कंपनी ने वहां पर से उड़ान को लेकर के प्रस्ताव नहीं भेजा है, इसलिए उस जगह से उड़ानें नहीं हो रही है। हालांकि अगर भविष्य में इस तरह की कोई बात होगी तब वहां से उड़ानें हो सकती हैं। इसको लेकर के गोपालगंज के सांसद ने उनसे बात भी की थी, फ़ोन पर बातचीत की थी। फ़ोन पर बातचीत में उनको यही आह्वान मिला कि जल्द से जल्द वहाँ पर से उड़ानें उड़ेंगी, लेकिन अभी तक किसी भी कंपनी ने अपना जो इच्छा है वो नहीं जताई है, कोई प्रस्ताव नहीं भेजा है, इसलिए वहां पर से उड़ानें नहीं हो रही है। हालांकि गोपालगंज के सांसद का ये सोचना है कि अगर गोपालगंज की इस हवाई पट्टी से सबेया हवाई पट्टी जो है यहाँ पर से अगर उड़ानें उड़ती हैं तब ऐसे में गोपालगंज के लोगों को सबसे ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि दूसरे राज्यों में आसानी से लोग जा पाएंगे। क्योंकि दरभंगा की अगर बात करें तो दरभंगा एयरपोर्ट शुरू हो चुका है, दरभंगा से विमानों का परिचालन शुरू हो चुका है, तो दरभंगा के लोग जो हैं आसानी से आसपास वाले राज्य में चले जा रहे हैं। खास करके बात कर ले दिल्ली, कलकत्ता और महाराष्ट्र चले जा रहे हैं। तो ऐसे में गोपालगंज में भी बड़ी आबादी वैसे लोगों की रहती है जो बाहर जाते हैं। ऐसे में आलोक कुमार सुमन का ये भी सोच है कि अगर यहाँ पर से इस हवाई पट्टी से विमानें शुरू हो जाती हैं तो अब अंतर्राष्ट्रीय विमानें भी उड़ सकती हैं, लेकिन सबसे पहले जो है विमान कंपनी जो है रुचि दिखाएगी तभी यहाँ पर से उड़ानें शुरू हो सकती हैं। हालांकि देखने वाली बात यह होगी कि अब जो है गोपालगंज के सांसद क्या कुछ करते हैं पूरे मामले को लेकर के। उनको जवाब मिल चुका है पूर्व केंद्रीय मंत्री के द्वारा। अब आगे वो क्या कुछ करते हैं, लेकिन उनका इरादा बस सही है कि गोपालगंज के इस हवाई पट्टी से उड़ानें शुरू किया जा सके। आपको बता देते हैं कि आखिरी बार इस हवाई पट्टी से 1968 में विमान उड़ी थी और इस जगह का इस्तेमाल पहले सेना किया करती थी एयरबेस के तौर पर, लेकिन अब जो है इस जगह पर से कोई भी उड़ानें नहीं उड़ती है। और इसी उद्देश्य से इसी उद्देश्य को लेकर के गोपालगंज के सांसद ये चाहते हैं कि यहाँ से उड़ानें उड़े ताकि गोपालगंज के लोगों को सबसे अधिक फायदा पहुंचे।